दोस्तों आज इस वीडियो में हम international business related एक बहुत ही core topic के बारे में बात करेंगे जिसको बोला जाता है finding buyers देखिए international business में अगर आप buyer कैसे find होते हैं उसके ways के बारे में आपको पता नहीं है तो आप कभी भी international business execute कर नहीं पाएंगे तो आज इस वीडियो में हम जितने भी ways है buyer finding करने का in international business उसके बारे में बहुत ही briefly discuss करेंगे Hi I am Viswan Asandha, by education I am an engineer and by profession I am an entrepreneur and successful exporter So without further delay let's jump into the topic दोस्तों जब buyer finding के बात आती है तो हम इसको दो category में divide कर सकते हैं पहला category में ऐसा होता है कि आप buyer को ढूंते हुए उसके पास जाते हैं दूसरे category में ऐसा होता है कि buyer ढूंते हुए आपके पास आता है तो इसमें अलग-अलग तरीके हैं तो one by one हम इसको discuss करेंगे पहले बात कर लेते हैं कि आप buyer को ढूंते हुए buyer के पास कैसे जाएंगे इसके बाद फिर हम बात करेंगे कि buyer आपको ढूंते हुए कौनसी तरीका है कि आपके पास आजाए तो चलिए हम बात पहले काटेगर के करते हैं पहले काटेगर के जो सबसे क्लासिक और फॉस्ट तरीका होता है कि डारेट वीजिट टू दो बायर मतलब बायर को डारेट आप वीजिट करना यह सबसे क्लासिक फॉलप्रूप तरीका है लेकिन यह थोड़ा सा एक्सपेंसिव है लेकिन इसमें कन्वर्शन जो है बहुत ही अच्छा रहता है और इसको आप जभी कंट्री वीजिट करें आप हमेसा ख्याल लगें कि आपके पास सैंपल होनी चाहिए आपकी जो भी प्रोडक्ट है और आपकी जो टार्गेट कंट्री और प्रोडक्ट है उस रिलेटर जो बायर है आप पहले उनको रिसर्च करें और उनको कंटाक्ट करें आपोइंटमेंड ले और उसको सही तरीके से फिर आप विजिट करें ताकि आपकी जो एक्सपेंस है आप उसमें से ज्यादा से ज् descriptive video बनाएंगे जिसमें पूरे के पूरे जो फंडा है उस बायर ढूंड़ने के तरीके के उपर पूरा को पूरा आपको इंफर्म कर पाऊँ अभी चलिया हम जो second तरीका है उसके बारे हम बात करते हैं second तरीका जो है वह है EPC and Chamber of Commerce Export Promotion Council and Chamber of Commerce के जो तरीका है यह हमेसा EPC और Chamber of Commerce बिजनेस को बढ़ातरी के लिए काम करते हैं बिजनेस को कैसे बढ़ाया जाए उसके उपर काम करते हैं और इसके लिए उन्होंने क्या करते हैं छेशी करते हैं और सेमिनर से आरेंज करते है बाइर सेलर मीट आरेंज करवाते हैं और एक्जीविशन में पाटिशीपेट करने के लिए भी ऐसलिटेट करते है诶 तो यह सारे चिजे करते तो उनके website से भी आपको free में मिल जाता है लेकिन उसका membership लेने के बाद ही आपको मिलता है और कुछ contact से जो free में मिलते हैं और कुछ contact से उनके जो premium contacts रहते हैं उनका membership के बाद मिलते हैं तो इस प्रकर आप EPC और Chamber of Commerce को भी इस्तेमाल करके बायर को सर्च कर सकते हैं चलिए अभी बायर फाइंडिंग के जो तीस्ता तरीका है उसके बारे में हम बात करेंगे जो यह भी एक सांदर तरीका है इसमें भी बहुत सारा conversion मिलता है जो participate in exhibition देखिए जो exhibitions होते हैं यह सिर्फ EPC यह Chamber of Commerce नहीं करते हैं इसको बहुत private sectors भी करते हैं और country के जो government representative है वो भी करते हैं तो इसमें आपकी जो target product है और target country है आप उस related exhibition में participate कर सकते हैं और exhibition में participate फोड़ा सा expensive होता है क्योंकि आपको वहां पे stall charges देना पड़ता है आपको 223 employees वहां पर employee करना पड़ता है जो कि explain करें सभी चीज़े लेकिन उसमें सबसे बड़ी फाइदा यह है कि आपको बहुत ही ज्यादा बार्स के contact मिलते हैं तो उसमें से आप directly जो contact आपको मिलते हैं उसमें से potential buyer को ढूंड़के उसके साथ business आपको deal कर सकते हैं तो यह exhibition का सबसे बड़ी फाइदा है चलिए हम बायर ढूंड़ने का जो चौथा तरीका है उसके बारे में बात करेंगे ट्रेड फेयर डारेक्ट्री देखिए यह डारेक्ट्री क्या होता है जब भी आप समलीचे किसी भी कारण से या फंड की कमी के बज़े से आप exhibition में पार्टिस्पेट नहीं कर पाए तो क्या होता है जो exhibition के organizers होते हैं वो data भी sell करते हैं वो data किसका होता है जो visitors होते हैं उनके data वो sell करते हैं तो इसमें इसको ट्रेड फेयर डारेक्ट्री बोला जाता है तो इसमें जो organizers होते हैं, आप उनको contact करके, यह थोड़ा minimal एक pay करना पड़ता है, वो pay करके आप trade fair डारेक्टरी ले सकते हैं, तो exhibition में participate करना और trade fair डारेक्टरी पचेच करने में क्या difference है, देखिए जब आप exhibition में participate करते हैं, तो आपका जो specific customer आपके stall पे विजिट करता है, तो आपके लिए आसान हो जाता है customer को target करना, लेकिन जब आप trade fair डारेक्टरी खरीदते हैं, तो इसमें क्या होता है, जितने भी विजिटर सो उस fair में आये हुए, उन सभी का data रहता है, तो उनको सारे को organize करना, फिर उसमें identify करना, और target करना, थोड़ा ता मेहनत वाला काम रहता है, लेकिन फोड़ा सा इसमें पेसे कम लगते हैं, दोस्तों buyer finding में जो फिप तरीका आता है, वो Indian embassy के रोल आता है, Indian embassy के जो data है, आप वहां से भी buyer find कर सकते हैं, तो ये पूरा का फूरा free रहता है, इसमें आपको क्या करना होता है, आपके जो targeted product है, और targeted जो country है, आप उधर Indian embassy को mail कर सक आता है, लेकिन बहुत सारे लोगों की ये कोरी आता है, कि sir हम mail तो करते हैं, लेकिन reply नहीं आता है, देखिया अगर इसमें आप गलत mail ID पे mail करेंगे, आपको नहीं मिलेगा, क्यूंकि के embassy के अंदर बहुत सारे departments होती है, तो आपको जो mail करना है, वो commerce department पे करना है, अगर आ उसको buyer finding में जो 6th number पे आता है, that is paid buyers data, लेकिए इसको port data भी बोला जाता है, ये जब ही चीजे port से export होता है, तो इसमें जो details रहता है, वो बहुत सारे private company उसको sell करते है, वो data को sell करते है, क्यूंकि data selling अपने आप में बहुत बढ़ा business है, तो इसमें एक demerit है, इसमें आपको इसमें email id, phone numbers, ये सारे details नहीं रहते हैं, इसमें स्रीफ company के नाम, country, board और material जो है, उसका details रहता है, तो इसमें क्या करना होता है, जो country उसमें आपको जो party मिल गया, country मिल गया, उसको लेके आप फिर जाके order जैसे की LinkedIn, Facebook, Instagram, ये सारे चीजों में आपको search करना रहता है, और search कर बाद वहां से आप mail id निकल सकते हैं, तो इसमें से direct mail id जो है, उम नहीं मिल पाता है, इसका सबसे बड़ी demerit यही है, अभी buyer डुणने का जो 7th ways के बारे में हम बात करेंगे, वह है international agent, देखिए, international market में बहुत सारे agents होते हैं, जो buyer और seller डुणने में मदद करते हैं, product validate करन यह आपके जिम्यदारी है, क्योंकि market में बहुत सारे fraud भी है, fraudster भी है, आपके साथ fraud होने का chances भी रहता है, जब आप online search करते हैं, उसके अलग अलग तरीके होते हैं, उसको पूरा validate करिए, और validate करने के बाद ही किस से deal करिए, नहीं तो आपको उसके दिया हुआ buyer भी fraud निकल होता है, क्योंकि office opening में भी आपको बहुत सारे charges लगते हैं, और आपके वहां पे staff maintain करना, यह सभी चीजों में आपको बहुत सारे expenses लगते हैं, तो यह जो startups होते हैं, जो initial stage पे हैं, यह उनके लिए convenient नहीं रहता है, लेकिन जो company अलड़ी established हैं, एक label पे हैं, तो उनके लिए यह बहुत ही effective और convenient रहता है, क्योंकि इसमें जो होता है, आपके office के माधियम से, आप easily चीजे deliver करके buyer को deliver कर सकते हैं, और जो है, आपके buyer को frequently मिल पाते हैं, तो आपका जो relation है, seller and buyer के बीच में, वो बहुत ही strong होता जाता है, तो जिसमें business conversion है, वो बहुत ही ज्यादा होता है दोस्तों, buyer डुनने का जो 9th number का हुए है, वो friends and family है, यह बिल्खुल भी expensive नहीं है, इसमें कोई पेसे नहीं लगते हैं, लेकिन आपके जो target country में, जो भी आपका friends and families रहते हैं, उनको आप convince कर सकते हैं, उसको आप partnership पे भी ले सकते हैं, या आप convince करके, आपके काम जो है, buyer क findings के बता है, इसके माधियम से buyer finding करके, आप buyer को reach करना रहता है, लेकिन अभी जो तरीका में बताऊंगा, उसमें से buyer आपको reach करेगा, जैसे कि मैंने पहले बताया था, जिसको बोला जाता है digital marketing, देखिए digital marketing में अलग-अलग heads है, अलग-अलग sub sections है, उसके बारे में भी हम बा चाहते हैं, तो आपको SEO, search engine optimization करवाना बहुत ज़रूरी है, या on-page SEO रहता है, office SEO रहता है, ज्यादा इसका technicality के उपर हम नहीं जाएंगे, लेकिन जब अगर आप export हो, आप खुद इसको कर सकते हैं, अगर आपको export नहीं है, तो आपको कोई agency को इसका काम देना रहता है, तो जब आप first page पे आते हैं, तो आपको जो buyer मिलने का चांसे से, buyer आपको reach करने का चांसे से, वो काफी हद तक बढ़ जाता है, दोस्तों, digital marketing के अंडर जो second way आता है, that is, social media marketing होती है, और बोला जाए तो total world over 13 से 14 social media platforms हैं, लेकिन मैं आपको हमें से यही बहूंगा, जो main 3 से 4 social media platforms हैं, जो trending में हैं, जो ज्यादा use होते हैं, और आपके जो target country में बहुत ज्यादा use होता है, आप उसमें ही ज्यादा focus करें, जैसे कि Facebook, Instagram, LinkedIn, YouTube, Google, इस पे भी आप ज्यादा focus करें, और क्यूंकि यही ज्यादा trending में रहते हैं, और इसमें आप दो प्रकार के कर सकते हैं, आप ज Facebook, Instagram पे हो गया, तो इसका जो ad running के जो charges है, यह अलग रहता है, अगर आप food करते हो, तो सिर्फ और सिर्फ जो ad running के charges से आपको उतना pay करना रहता है, अगर आप कोई agency को देते हो, तो आपको agency का उसके जो service charges वो भी pay करना रहता है, दोस्तों, digital marketing के अंडर जो third way आता है, that is B2B website, B2B website याने business to business website जो होते हैं, जैसे कि यह बहुत सारे, जब आप Google करेंगे, आपको बहुत सारे B2B websites मिल जाएंगे, जैसे कि India Mart, Trade India, Export India, Alibaba, जैसे अंगिनत websites आपको मिल जाएंगे, जब आप Google में search करेंगे, तो इसमें आपके product को आपको list करना रहता है, और आपके जो company नहीं है, उसका availability दिखाना होता है, तो जब आप दिखाते हैं, तो आपको buyer easily find कर पाता है, और आपके यह ध्यान रखना है, आपके जो target country है, वहाँ पे जो B2B website के ज्यादा use होता है, उधर ही आपको list करवाना, आपको ज्यादा ही help करेगा, आपके buyers को find करने में, और buyer आप आपको reach करने में यह ज्यादा help करेगा, देखिए इसमें दो तरीके हैं, आप free में तो आपके product list कर सकते हैं, free में जब आप list करेंगे, फिर B2B website वाले जो हैं, आपको convince करेंगे कि उनका paid package हो लेना, लेकिन paid package लेने से पहले, आप properly analysis करें कि कि किसका conversion कितना है, और आप जो pay कर रहे हैं, उसका कितना return आपको मिल पाएगा, तो यह सारे calculate करके, आप उनका paid membership भी ले सकते हैं, दोस्तों आज इस वीडियो में, मैं आपको total 13 ways बताया है, जिसमें आप buyer finding कर सकते हैं, international business में, पहला जो 9 तरीके था, उसमें आप खुद buyer को find करते हुए, उसके पास पहुं इसमें आप buyer finding कर सकते हैं, और international business में, आप success हो सकते हैं, अगर इसमें से आपको कौन सा जो way है, जो आपको best लगा, आप comment में मुझे बता सकते हैं, और इसमें से अगर आपको help मिला हो, और आपको information कुछ मिला हो, तो आप इसको like, share और subscribe कर सकते हैं, और subscribe करने के बाद जो bell icon उसको भी press कर दे, ताकि जो upcoming informative वीडियो से उसका notification आप तक easily पहुंच पाए, thank you very much for watching this video.